हेलो स्टूडेंट्स, I hope आप सभी बढ़िया होंगे। स्टूडेंट्स, इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं आपकी जो डेट शीट को लेकर नाराजगी है उस पर बात भी करेंगे और आपको उसका सॉल्यूशन भी देंगे। सबसे पहले हम आपको सॉल्यूशन देंगे कि आपको इस परिस्थिति में क्या करना चाहिए, आपके पास जो इतने कम दिन बचे हैं।
स्टूडेंट्स, अगर अभी तक आपने अपनी CUET की प्रिपरेशन नहीं स्टार्ट की है या फिर अभी तक आपने अपनी प्रैक्टिस नहीं स्टार्ट की है, जैसा कि आप लोग जानते हैं आपको एमसीक्यूज़ की प्रैक्टिस मस्ट है करके जाना। अगर आप ये नहीं करके जाओगे तो आपकी रैंक बहुत पीछे हो सकती है। इसीलिए स्टूडेंट, मैं आपको इसके बारे में पहले भी बता चुका हूँ इस ऐप के बारे में, और आज फिर से एक बार आपसे बता रहा हूँ कि आपको टेस्ट बुक ऐप नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से डाउनलोड करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर 375 का वन ईयर पास पड़ेगा, जो कि 499 का पास होता है, लेकिन ये आपको सिर्फ और सिर्फ अगर आप लोग 14 तारीख के पहले पहले इस पास को लेते हैं तो आपको ये 375 में ही पड़ जाएगा। अब आपके पास बहुत ही कम टाइम बचा है, आपको अब क्वेश्चन प्रैक्टिस पर ज़्यादा फोकस करना चाहिए स्टूडेंट्स। इसीलिए मैं आपसे कहना चाहता हूं कि आप लोग ये ऐप डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी प्रिपरेशन को और बेहतर बना सकते हैं। आप खुद को एनालाइज भी कर सकते हैं कि अभी तक आपने कितनी प्रिपरेशन की है, जहां पर आप लोग ये कोड यूज़ कर लीजिएगा VB10, जिससे आपको ये डिस्काउंट मिल सके। स्टूडेंट्स
स्टूडेंट्स, टेस्ट बुक ऐप की जो टेस्ट सीरीज है वो आपके लिए काफ़ी बेहतरीन है, जहां पर CUET ug के डोमेन वाइज हर सब्जेक्ट का, CUET ug के सभी सब्जेक्ट का आपको वहां पर एमसीक्यूज मिल जाएंगे। बहुत ढेर सारे टेस्ट हैं, आप शायद उतने कर भी ना पाएँ, लेकिन अगर आप उसका 1/3 भी कर लेते हैं ना तो आपके लिए बहुत बड़ी बात होगी, ठीक है। और इस तरीके से आप अपनी प्रिपरेशन को बेहतर बना सकते हैं। स्टूडेंट्स, अब बात करते हैं अपनी जो मुख्य समस्या है जिससे ज़्यादातर स्टूडेंट परेशान हैं, उसकी हम लोग बात कर लेते हैं। वो समस्या ये है स्टूडेंट्स कि जैसे कि कुछ किसी स्टूडेंट का आपका जो एग्ज़ाम है वो किसी डोमेन का वो आपका जुलाई में पड़ रहा है, तुरंत अभी जुलाई में पड़ जा रहा है, पता लगा कि 18 जुलाई 19 जुलाई को एग्ज़ाम है, और उसी डोमेन का एग्ज़ाम किसी स्टूडेंट का सेम डोमेन का सेम कोर्स के लिए उसका एग्ज़ाम पड़ रहा है अगस्त में। मतलब इसका यही हुआ कि मान लीजिए कि अगर आपने अपनी प्रिपरेशन को मई से अगर आप लोग स्टार्ट कर चुके हैं, अपनी प्रिपरेशन मई से स्टार्ट कर दिए, तब तो बहुत अच्छी बात है, तब तो थोड़ा बेहतर होंगे। लेकिन स्टूडेंट किसी भी एग्जाम के लिए टाइम कितना भी हो, कितना भी टाइम हो, वो कम ही होता है। प्रिपरेशन के लिए टाइम, पढ़ाई के लिए टाइम हमेशा कम होता है, और ये टाइम कम है और उसके बाद पहली बात तो एक डेढ़ महीने ही स्टूडेंट को मिल पाया, और जिन स्टूडेंट का एग्जाम अगस्त में है उनको कहीं ना कहीं लगभग एक महीने का उनको जो है प्रॉफिट हो रहा है। एक महीने नहीं तो 15 दिन का प्रॉफिट होता है, और उसमें उनकी प्रैक्टिस बहुत ही अच्छी हो सकती है। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ें थोड़ी गलत हैं, बट ये है कि अब चेंज होने का कोई चांस नहीं है। अब आप पढ़ाई किए बिना तो नहीं रह सकते हैं, इसलिए मैं आप लोगों से यही गुजारिश करूंगा कि आप लोग अब मेहनत करें बहुत ज़्यादा, जितना भी टाइम बचा है, 10 दिन 5 दिन, जिनका अगस्त में है उनके लिए तो बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। लेकिन सोच कर सो नहीं जाना है कि किसी का भाई तो परसों है, मेरा तो एक महीने है, मैं तो चलो अब 2 दिन सो लेता हूं उसके बाद स्टार्ट करूंगा। तो ये जान लो कि जो अभी तक नहीं पढ़ा है वो बाद में भी नहीं पढ़ पाएगा। इसीलिए अभी अब तो लग जाओ, अब जितने दिन बचे हैं उतने दिन आप यूटिलाइज करो।
एक एक मिनट को अपने यूटिलाइज करो और अपनी प्रिपरेशन को बेहतर बनाओ। और कोई अपडेट, जो भी अपडेट आएगी एनटीए की तरफ से, उसको मैं यहाँ इस चैनल पर देता रहूंगा, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। नीचे टेलीग्राम है वहां पे ज्वाइन हो जाना, Instagram पर कोई पर्सनल सवाल है तो वहां आके पूछ लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye, love you all, नमस्कार।